ये जो लोग भी रेडियो में काम करते हैं उन सभी की आवाज़ मेरी ही तरह अच्छी खूबसूरत होती है और ये बोलते बोलते हो जाती है। ये ऐसा होता है कि आवाज़ से आप सोचते हैं कि हम लोग सलमान खान जैसे दिखते होंगे, लेकिन हम लोग भी आम इंसान हैं। आवाज़ थोड़ी अच्छी है, काम करते हैं इसलिए। और आसान के साथ मुश्किल आरजे के लिए हो गया है कि नहीं बजाओगे तो जाओगे कहाँ। <laughs> सबका टाइमिंग सेट है। चिट्ठी में तो आप कह दें कि अरे आपकी चिट्ठी पहुंची नहीं, अब एसएमएस में कैसे कहेंगे, वहाँ तो डबल टिक लग गया, ब्लू हो गया।
आप देख रहे हैं UP Bihar live news. आज हम रेडियो वर्षा में हैं और रेडियो वर्षा के पीछे लोगो आपको दिख रहा होगा और साथ में रेडियो वर्षा के यानी आप लोग जाने भी होंगे और पहचाने भी होंगे और आवाज़ से तो काफ़ी लोग जानते हैं और आवाज़ से आप लोग जानते हैं लेकिन आप चेहरे से नहीं जानते होंगे। चलिए आपको चेहरा से मिलवाते हैं और चेहरा जो देख रहे हैं, जी हाँ वही हैं जो आरजे पल्लव जी हैं और इनका अभी अभी ए टू जेड जितनी जानकारियाँ हैं आपको देने का काम करेंगे। सबसे पहले सर स्वागत है।
आपका भी बहुत बहुत स्वागत है और जितने भी बिहार यूपी लाइव के चैनल के श्रोता हैं उनको मेरा नमस्कार है। देखने वाले लिसनर और व्यूअर को नमस्कार है, सब्सक्राइबर का स्वागत है।
और हमारे जो भी व्यूअर हैं वो आपको आवाज़ में काफ़ी वो खूबी है, वो मतलब अमृत है, वो और किसी में नहीं हो पाई है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
क्या वजह है आवाज़ को लेके?
देखिए, ऐसा नहीं है कि और किसी में नहीं है, ये तो हमारे जो देखने वाले हैं, चाहने वाले हैं, उनका बड़प्पन है। ये जो लोग भी रेडियो में काम करते हैं उन सभी की आवाज़ मेरी ही तरह अच्छी खूबसूरत होती है और ये बोलते बोलते हो जाती है। जब आप लगातार बोलते रहते हैं तो आवाज़ पे अगर काम करते रहते हैं तो आवाज़ खूबसूरत भी हो जाती है, अच्छी भी हो जाती है। तो ये बस सुनने वालों की कृपा है और ऊपर वाले की कृपा है।
अगर हम आवाज़ का बात करें तो इसमें कौन सी मंत्र है जो आवाज़ बन जाती है?
<laughs> देखिए, मंत्र कुछ नहीं है, मेहनत के आगे कोई मंत्र नहीं चलता है। मेहनत करनी पड़ती है, आवाज़ के कुछ प्रैक्टिस हैं, प्रोनाउंसिएशन, बोलने का तरीका सही होना चाहिए तो आवाज़ खूबसूरत लगने लगती है।
और आपसे जानना ही चाहेंगे कि आप काफ़ी दिनों से रेडियो में काम कर रहे हैं, तो ऐसा कभी हुआ हो कि आप अपने आप में बेइज्जती फील किया हो कभी?
हम्म। <laughs> बहुत बार होता है, बेइज्जती फील होता है। एक बार की घटना है, मैं आपको बताता हूँ। ये 2014-15 में इंटर का रिजल्ट आया था और उस दौरान क्या हुआ कि मैं रेडियो पे था और रेडियो पे मैंने बोला कि जो लोग भी फर्स्ट आए हैं वो मुझे मिठाई खिलाए। तो एक मेरे बड़े चाहने वाले श्रोता थे, नाम तो नहीं रखूँगा, तो वो मिठाई लेके चले आए। अब उन्होंने कभी मुझे देखा नहीं था, वो आए तो मैं बाहर निकल के आया। उस टाइम मैं बहुत दुबला पतला हुआ करता था, एकदम बच्चा जैसा लगता था। तो बोला कि मैं ही पल्लव हूँ और आप आए हैं तो मुझसे मिलिए। हालांकि मैंने मिठाई नहीं मांगी, तो कह रहे तुम पल्लव हो ही नहीं, <laughs> उनकी आवाज़ इतनी अच्छी है, तुम हो ही नहीं। फिर वो बेचारे मिठाई देने में बड़े सकुचा रहे थे। फिर दूसरे जो हमारे स्टाफ थे उन्होंने कहा कि नहीं यही पल्लव है, तो भी वो बेचारा आधा मिठाई दे के गया, <laughs> पूरा नहीं दिया। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि आवाज़ से आप सोचते हैं कि हम लोग सलमान खान जैसे दिखते होंगे, लेकिन हम लोग भी आम इंसान हैं। आवाज़ थोड़ी अच्छी है, काम करते हैं इसलिए अच्छी।
आप लोग देख रहे हैं कि आप लोग अगर रेडियो में अगर एसएमएस करते हैं, वॉइस रिकॉर्डिंग भेजते हैं तो उनका रिप्लाई यही देते हैं। और काफ़ी रिप्लाई देने में लोग ऐसे भी बोल देते हैं कि मेरा रिप्लाई काहे देर से दिए हैं।
ये तो रोज हो रहा है, रोज होगा। कई लोग तो स्क्रीनशॉट मांगने लगते हैं कि आपने जो मैसेज पढ़ा है आप दिखाइए, मेरा पीछे था कि आगे था।
हाँ।
<laughs> तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इतने ज़्यादा गाना सुनने के लिए रेडियो से इतना प्यार करते हैं कि उनके प्यार को निभाने के लिए हम लोग को विश्वास दिलाना पड़ता है कि भाई देखिए आपने थोड़ा देर से भेजा इसलिए आपका गाना थोड़ा बाद में बजेगा, जिन्होंने पहले भेजा उनका गाना बजेगा। तो ये रोज का है, रोज चलता रहता है और आज भी होगा ये। <laughs>
अगर हम बात करें तो कुछ श्रोता ऐसे भी होते हैं कि पहले के ज़माने में, अभी तो डिजिटल का ज़माना है, व्हाट्सअप से जितने सारे हैं वो हो जाती है, लेकिन पहले ओनली सुनना होता है, भेजना नहीं होता था।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन पहले के मुताबिक अब कैसा लगता है?
देखिए पहले भी भेजना था, चिट्ठी आती थी और वो एक सप्ताह में पहुंचती थी और चिट्ठी हम लोग पढ़ते थे। उस ज़माने से मैं रेडियो में हूँ। और अभी क्या है कि अभी बहुत ज़्यादा लोग फास्ट फॉरवर्ड हो गए हैं, तुरंत मैसेज करते हैं, उसके बाद दस मैसेज करते हैं, मेरा नहीं बजा, मेरा नहीं बजा, मेरा नहीं बजा। तो आज आसान बहुत कुछ हो गया है डिजिटल होने की वजह से, और आसान के साथ मुश्किल आरजे के लिए हो गया है कि नहीं बजाओगे तो जाओगे कहाँ। <laughs> सबका टाइमिंग सेट है। चिट्ठी में तो आप कह दें कि अरे आपकी चिट्ठी पहुंची नहीं, अब एसएमएस में कैसे कहेंगे, वहां तो डबल टिक लग गया, ब्लू हो गया, अब तो आपको व्हाट्सएप पे पहुंच गया है। तो लेकिन अच्छा लगता है, बहुत सारे ज़्यादा लोग जुड़ते हैं। चिट्ठी बहुत कम लोग लिखते थे, उन लोगों को थोड़ी सी आलस हो जाती थी लिखने में, लेकिन अभी क्या है कि जो भी सुन रहा है तुरंत ही व्हाट्सएप कर देता है, तो मज़ा आया आता है अभी।
अगर पहले देखा जाए तो पहले चिट्ठी लोग भेज दिया करते थे, अभी जैसे लाइव में बात होते है वैसे लगता है कि लाइव बात कर रहे हैं।
हम्म हम्म। हाँ हाँ, लाइव बात कर रहे हैं और हम लोग लाइव ही रहते हैं शो में, तो तुरंत तुरंत मैसेज आते हैं। जैसे कि मैंने कोई सवाल भी पूछ दिया तो उसके जवाब भी तुरंत तुरंत आते हैं। तो चिट्ठी वाले ज़माने से ये ज़माना थोड़ा फास्ट है, ये तो सब जगह है, और रेडियो में भी ये बदलाव हुआ है।
अच्छा, जो दर्शक है वो एक सवाल उनके मन में उठता होगा कि कहीं आपका पर्सनल लोग हैं उनका एसएमएस जल्दी शामिल कर लेते होंगे या जो अदर लोग हैं उनका बाद में करते हो, ऐसा तो नहीं है?
हम्म हम्म। नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। जितने हमारे पर्सनल लोग सुनने वाले हैं उनसे कभी पूछिए आप, उनका मैसेज सबसे बाद में शामिल होता है। कुछ हमारे दोस्त हैं जो आ, मैसेज करते हैं कि भाई मेरा गाना शामिल कर दो। मैं कहता हूँ देखो पहले श्रोता हैं, जैसे होता है ना कि हर एक जॉब में जब आप बैठ जाते हैं कुर्सी पे तो उस जॉब के हो जाते हैं, फिर उसी हिसाब से चलते रहते हैं हम। तो ऐसा नहीं है कि श्रोताओं के मैसेज बाद में और सगे संबंधियों के पहले, वो सब नियम से ही शामिल होता है।
तो यानी अगर दोस्त का मैसेज नहीं शामिल करते होंगे तो आपको बाद में तो गाली तो ज़रूर देते होंगे।
<laughs> हाँ, दोस्तों का काम ही है <laughs> दोस्तों का काम ही है कि गाली गलौज करना, वो सब प्यार होता है दोस्तों का, और दोस्त समझते भी हैं। और अ, मुझे लगता है कि दोस्त ही नहीं, कभी-कभी श्रोता लोग भी बहुत गुस्सा आ जाते हैं, और मुझे लगता है कि जिसको जितना प्यार किया जाता है उससे नाराज़गी भी उतनी होती है। तो कई बार हमारे श्रोता भी अ, बहुत परेशान हो जाते हैं कि मेरा मैसेज नहीं शामिल किया, और कई लोग तो मुझे बाहर भी बुलाने लगते हैं कि आओ तरह के बाहर देखा तो नहीं। <laughs>
अच्छा, जो लोग video देख रहे हैं उनसे क्या बोलिएगा?
अ, उनसे यही बोलेंगे कि बहुत सारे लोग ये सोच रहे हैं कि आज के ज़माने में लोग रेडियो नहीं सुनता है, लेकिन ऐसा नहीं है। रेडियो लोग सुन रहे हैं, शायद आप छूट रहे हैं। और आपको मैं कहना चाहूँगा कि मोबाइल और सोशल मीडिया की दुनिया से अगर आपको थोड़ा चैन शांति चाहिए तो रेडियो पे आइए। रेडियो पे बहुत मज़ा है, बहुत मस्ती है। और अगर आप 90.8 रेडियो वर्षा सुनना चाहते हैं तो एप्लीकेशन भी है हमारा गूगल प्ले स्टोर पर, वहाँ से डाउनलोड कीजिए और सुनिए मुझे, बहुत मज़ा आएगा। तुरंत मैसेज शामिल होता है और आप जैसे व्हाट्सअप करते हैं शामिल हो जाता है। अगर आपको भी व्हाट्सअप करना है तो नंबर बता देता हूं, अभी तीन बजे से शुरू होगा शो, छिहत्तर तीन सौ उन्नीस साठ जीरो छिहत्तर, मैसेज कीजिए और गाना सुनिए।
बिल्कुल, अगर आप लोग अगर गाना तो सुनते ही होंगे, रेडियो भाषा तो सुनते ही होंगे, आवाज़ तो सुनते ही होंगे, लेकिन चेहरा भी आज देख लिए। अगर आप लोग भी कमेंट करेंगे तो शायद व्हाट्सअप करेंगे और शायद मेरा चैनल का भी नाम बता दीजिएगा कि इस चैनल देख के हम आपके पास मैसेज किए हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। और अगर आप इस चैनल का नाम बता देंगे तो हो सकता है मैं जल्दी शामिल कर लूं।
कहीं ना कहीं मेरा पैर भी रहेगा इनके पास, तो आप लोग इस video के माध्यम से चैनल पे अगर बता देंगे इस चैनल से हम देख के आपके पास मैसेज किए हैं तो हो सकता है कहीं जल्दी हो जाए।